हमीरपुर के सर्किट हाउस में पत्रकार वार्ता के दौरान पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल ने नशे के व्यापारियों पर शिकंजा कसने की मांग सरकार से की है। धूमल ने कहा कि हमीरपुर में नशा दिनों दिन बढ़ रहा है और प्रशासन को भी कई बार इस विषय में जानकारी दी गई है। उन्होंने प्रशासन से अपील की है कि नशे से बचाने के लिए प्रशासन जिम्मेदारी निभाए। उन्होंने कहा कि अगर प्रशासन की नज़र नशे के व्यापारियों पर पहले से थी तो पहले लोगों को पकड़ने के लिए काम क्यों नहीं किया गया। धूमल ने पुलिस प्रशासन की कार्यप्रणाली पर सवाल उठाते हुए कहा कि समाज को बचाने के लिए कोताही नहीं बरती जानी चाहिए व सजगता से काम होना चाहिए। वहीं प्रेम कुमार धूमल ने कहा कि नशे में पकड़े जाने वालों के पास मात्रा बहुत कम पाई जाती है जो कि समझ से परे हैं। उन्होंने सरकार से मांग की है कि नशे के तस्करों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई के साथ कड़ी सजा का प्रावधान होना चाहिए और जल्द नशे के खिलाफ कानून में संशोधन करके प्रावधान किया जाना चाहिए।
मैं प्रशासन से विशेष कर कहना चाहूँगा, हमीरपुर में नशा जिस तरह से बढ़ रहा है, प्रशासन के ध्यान में हम कई बार इस बात को ला चुके हैं कि सबसे बड़ा काम अगर प्रशासन का आज है तो नशे पे कंट्रोल करना है, समाज को बचाना है, युवा पीढ़ी को बचाना है। अगर नशेड़ से युवा पीढ़ी होगी तो न अच्छा सैनिक मिलेगा, न अच्छा सिपाही मिलेगा, न अच्छा प्रशासक मिलेगा, न अच्छा कार्मिक मिलेगा। सबसे बड़ा काम राष्ट्र निर्माण के लिए नशे से बचाने का है। प्रशासन का बहुत बड़ा जिम्मा है। आखिर कहा जा रहा है कि कुछ घंटों के अंदर ही कुछ लोग पकड़ लिए गए, इसका मतलब प्रशासन की नज़र में कुछ चीज़ें थी तो पहले क्यों नहीं किया गया? कोई घटना हो जाती है उसके बाद ही क्यों किया जाता है? मैं सरकार से भी आग्रह करूंगा कि सख्ती से नशे के खिलाफ कार्रवाई करें और समाज पूरा सहयोग करे। सरकार और समाज को मिलकर ये काम करना होगा। मैंने कई दिनों से मैं नोट कर रहा हूँ, जो पकड़े जाते हैं उनकी मात्रा आप देखेंगे तो इतनी कम रखी जाती है जो बरामदी पाई जाती है, जैसे उसमें कोई सीरियस केस बढ़े ना। और मैं तो सरकार से आग्रह करूंगा कि सख्त कानून बनाए, अगर संशोधन की आवश्यकता संशोधन करे और इसमें सजाए मौत होनी चाहिए जो उसके साथ काम करते हैं। 1995 में एक संसदीय दल के साथ मैं सिंगापुर गया था। वहाँ पर अमेरिका के दो नागरिक पकड़े गए थे ड्रग ट्रैफिकिंग में। अमेरिका के राष्ट्रपति ने उसमें बार बार फ़ोन किए और प्रधानमंत्री को, लेकिन सिंगापुर के कानून के मुताबिक उनको फांसी दी गई। अमेरिका के नागरिक फांसी में लटका दिए गए। वैसा ही कानून जब तक हम नहीं बनाएंगे तब तक इस बीमारी का अंत नहीं होगा। तो समाज को, सरकार को, सबको जागरूक होकर साथ देना चाहिए। समाज में जिनके ध्यान में आता है कोई ऐसा काम कर रहा है, वो सरकार के प्रशासन के ध्यान में लाए और प्रशासन को कार्रवाई करनी चाहिए। प्रशासन अगर इसमें कोताही करता है तो वो देश के साथ गद्दारी कर रहा है।